Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर छह, जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से। और आज इसमें हम पूर्णांकों के गुणन के गुण सीखेंगे, यानी पूर्णांकों को आ, हम कैसे गुणा करते हैं और किस प्रॉपर्टी से किस गुण को लगा के गुणा करते हैं उसको हम सीखेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो, पहला जो गुण है वो है गुणन के अंतर्गत संवृत। इसका नाम थोड़े से मुश्किल है हिंदी में, कोई बात नहीं, आप इसको ऐसे ही लर्न करने की कोशिश कीजिएगा। इस प्रॉपर्टी का नाम याद करना है, गुणन के अंतर्गत गुण संवृत। इसमें क्या होता है कि सभी पूर्णांकों ए और बी, पूर्णांक होते क्या हैं याद है ना, पूर्णांक होते हैं जिसमें माइनस के भी नंबर होते हैं और प्लस के भी नंबर होते हैं, इन्हें हम कहते हैं पूर्णांक। क्या कहते हैं? पूर्णांक, याद रखना। तो सभी पूर्णांकों ए और बी के लिए यदि हम ए गुणा बी करते हैं तो उसका जो उत्तर आता है वो भी एक पूर्णांक होता है, यानी ए भी पूर्णांक बी भी पूर्णांक। अगर हम उनको गुना करेंगे तो जो आने वाला उत्तर है वो भी पूर्णांक होगा। जैसे कि उदाहरण के लिए सात गुना माइनस चार बराबर माइनस अट्ठाईस होगा और तीनों के तीनों ही यहाँ पर क्या है, पूर्णांक हैं। फिर इसके बाद दूसरा जो गुण है वो है क्रम विनिमयता। क्रम विनिमयता किन्हीं दो पूर्णांकों ए और बी के लिए जब हम क्या करते हैं कि मान लो कोई दो पूर्णांक हैं ए और बी, अगर आप ए को बी से गुणा करोगे या बी को ए से गुणा करोगे तो दोनों स्थितियों में दोनों का उत्तर बराबर ही रहेगा। उदाहरण के लिए अगर हम तीन को माइनस चार से गुणा करें तब भी आंसर माइनस बारह आएगा। माइनस बारह कैसे, एक प्लस का एक माइनस का है ना, तो आंसर माइनस में आएगा माइनस बारह। अगर मैं माइनस चार को तीन से गुणा कर दूं तब भी उत्तर क्या आएगा, माइनस बारह। फिर तीसरा गुण है शून्य से गुणा। तो किसी भी पूर्णांक ए के लिए कोई एक पूर्णांक, मान लो कोई भी पूर्णांक, अगर आप उसको जीरो से गुणा करेंगे ना तो उत्तर हमेशा जीरो ही आएगा। जैसे कि माइनस सात को जीरो से मल्टीप्लाई किया यानी गुणा किया तो उत्तर जीरो। अगर आप चार को जीरो से करें तो भी उत्तर जीरो, यानी किसी भी पूर्णांक को जब हम जीरो से गुणा करेंगे तो उत्तर भी जीरो ही आएगा। फिर इसके बाद है गुणात्मक तत्समक। थोड़े से अजीब नाम है, मुश्किल नाम है, कोई बात नहीं। गुणात्मक तत्समक, इसमें क्या होता है, किसी भी पूर्णांक ए के लिए, यानी कोई भी पूर्णांक, हम ए इसलिए मानते हैं कि इसका मतलब कोई भी पूर्णांक, अगर आप उसको एक से गुणा करेंगे या एक को उस पूर्णांक से गुणा करेंगे तो हर स्थिति में वही पूर्णांक उत्तर होगा। फिर से बोलूं, पूर्णांक को एक से गुना करें या एक को उस पूर्णांक से गुना करें जिस भी, जिसको भी हम ले रहे हैं तो उत्तर वही पूर्णांक आएगा जिसको हम गुना कर रहे हैं। जैसे माइनस आठ को अगर एक से गुना करें या एक को माइनस आठ से गुना करें, हर स्थिति में उत्तर क्या आएगा? माइनस आठ ही। याद रहेगा? फिर अगला जो गुण है वो है साहचर्यता। साहचर्यता में क्या होता है कि नहीं तीन पूर्णांक, मान लो कोई तीन पूर्णांक है ए बी और सी। अब अगर पहले दो का गुणनफल को तीसरे से हम गुणा कर दें या दूसरे और तीसरे के गुणनफल को पहले से गुणा कर दें तो उत्तर हमेशा सेम ही रहेगा। उदाहरण के लिए अगर हम पाँच गुना दो गुना तीन करें, यानी पाँच को दो से गुना किया उत्तर आया दस, फिर इसको तीन से गुना करें तो क्या आएगा उत्तर तीस। लेकिन अब हम दूसरे और तीसरे को गुना करें तो दो दिया छः और उसको पहले से गुना कर दें, तब भी उत्तर क्या आएगा पाँच छः तीस। तो उत्तर दोनों स्थितियों में बराबर होगा अगर हम उनका क्रम बदल भी दें तब भी। फिर एक होता है वितरण गुण। किन्हीं तीन पूर्णांकों ए बी सी के लिए, मतलब कोई तीन पूर्णांक हैं, अब ए को हम गुणा करें बी प्लस सी से, यानी जो अगले दो पूर्णांक हैं दूसरे और तीसरे नंबर के, अगर उनका जोड़ और उसको हम पहले वाले से गुणा कर दें, या हम ऐसा भी कर सकते हैं कि पहले जो पहला पूर्णांक है उसको दूसरे से गुणा करें और फिर जमा का निशान लगा के पहले वाले को तीसरे से गुणा करें, यानी ए गुना बी जमा ए गुना सी। जो भी निशान यहाँ बीच में होगा हम निशान वही लगाएंगे, जमा का होगा तो जमा का, घटा का होगा तो घटा का। उदाहरण के लिए देखो, जैसे पाँच गुणा तीन जमा दो, यहाँ तीन पूर्णांक हैं, पहला पूर्णांक, दूसरा और तीसरा, ठीक है। अब पाँच गुना तीन जमा दो करें तो इसको हमने करना कैसे है, पाँच को पहले तीन से गुणा करेंगे और फिर पाँच जमा पाँच को दो से गुणा करेंगे, तो पाँच दिया पंद्रह जमा पाँच दूनी दस, उत्तर आया पच्चीस। ठीक है, इसको हम कभी भी ऐसे नहीं कर सकते कि पाँच, देखो हम इसको ऐसे ही, इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव या वितरण गुण, बांटना। वैसे तो आप चाहो तो इसको ऐसे भी कर सकते हो, पाँच गुना तीन जमा दो, पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, उत्तर तो दोनों स्थितियों में बराबर रहेगा, लेकिन इसको ऐसे हम डिवाइड बांट के करते हैं। तो चलो इसी का ही अब हम और अभ्यास करते हैं। आओ अभ्यास करें। कथन एक, कथन दो और फिर कौन से गुण का नाम, उसमें कौन सा गुण लगेगा। तो याद करो माइनस पंद्रह गुणा सत्रह, इसका उत्तर आया माइनस दो सौ पचपन। माइनस पंद्रह और सत्रह दोनों पूर्णांक हैं, तथा जो इसका उत्तर आ रहा है गुणा करने पर वो भी एक क्या होगा, याद करो सबसे पहले वो भी एक पूर्णांक होगा। यहाँ पे लिखना है आपको पूर्णांक होगा। और ये कौन सा गुण होगा, इसका नाम है गुणन के अंतर्गत अंतर्गत संवृत संवृत, ठीक है, ऐसे लिखना है। फिर दूसरा वाला देखो, 12 को माइनस पैंतीस से गुणा किया तो उत्तर आया माइनस चार सौ बीस। अब अगर हम इनके क्रम बदल दें, माइनस पैंतीस को 12 से करें तब भी उत्तर क्या आएगा, माइनस चार सौ बीस। तो ये कौन सा गुण हुआ जल्दी से मुझे बताओ। तो ये कौन सा गुण है, ये है क्रम विनिमयता, विनिमयता, ठीक है, यानी अगर हम क्रम बदल भी दें तब भी उत्तर वही रहेगा। फिर ये क्या है, माइनस पच्चीस को एक से गुणा करा तो उत्तर क्या आएगा, माइनस पच्चीस ही। अगर इसी तरह एक को सत्रह से गुणा कर दें तो क्या उत्तर आएगा, मैंने बताया था वही पूर्णांक यानी कि सत्रह। तो ये वाला कौन सा गुण हुआ जानिए, तो ये गुण हुआ, इसको हम बोलते हैं गुणात्मक, गुणात्मक तत्समक। अभी अभी हमने समझा था ना, जब एक से गुणा करते हैं तत्समक, ठीक है। फिर जीरो को इकहत्तर से गुणा करा तो क्या उत्तर आएगा, जीरो, और तेईस को जीरो से करें तो भी उत्तर जीरो। ये वाला कौन सा गुण है, ये है शून्य से गुणा, शून्य से गुणा। फिर इसके बाद है दस को माइनस तीन से गुणा करा और फिर इसके जो गुणनफल को बारह से गुणा करा तो उत्तर क्या आया, देखो दस को माइनस तीन से किया तो आया माइनस तीस, इसको बारह से किया तो उत्तर आया माइनस का तीन सौ साठ। अब अगर हम दस को बाहर निकाल दें और माइनस तीन और बारह को पहले गुणा कर लें तो ये हो गया माइनस छत्तीस, और इसको अगर हम दस से गुणा करें तब भी उत्तर माइनस का तीन सौ साठ। तो अब बताओ ये वाली कौन सी जो कौन सा गुण है इसका, तो ये है साहचर्यता, साहचर्यता। देखो मैं साफ लिखने की कोशिश कर रहा हूं, आप इसको समझिएगा। और फिर इसके बाद है ये देखो पाँच गुना तीन जमा दो, जो ऊपर अभी समझा था, तो इसको हम वितरण गुण कैसे करेंगे इसमें, मैंने तो बता ही दिया खैर, पाँच गुना तीन जमा पाँच गुना दो। और ऐसे ही अगर पंद्रह गुना छः जमा पंद्रह गुना चार, तो इसको हम कैसे और लिख सकते हैं, पंद्रह गुना छः जमा चार, ऐसे भी लिख सकते हैं ना, याद करो ऊपर हमने लिखा, इसको हम कहते हैं वितरण गुण। क्या कहेंगे, कौन सा गुण, वितरण गुण।
तो इस तरह से हमें ये यहाँ पर लिखना है। चलिए अब दूसरा प्रश्न है कि नीचे दिए गए प्रश्नों को सत्य बनाने के लिए रिक्त स्थान को एक पूर्णांक द्वारा भरिए। पूर्णांक यानी जमा की भी कोई संख्या या कोई घटा की कोई भी संख्या। तो माइनस चार को किससे गुणा करें कि अड़तालीस आ जाए? तो आप जल्दी से याद करो कौन से पहाड़े में अड़तालीस आता है। चार पर, खास तौर से चार के, चार पर वो चला जाए और कौन से पहाड़े में अड़तालीस आएगा? तो सीधा सीधा मुझे तो पहाड़े आते हैं। देखिए बारह पर जाएगा क्योंकि बारह चौक अड़तालीस होते हैं, लेकिन बारह हमें कौन सा लेना पड़ेगा? क्योंकि ये तो माइनस का है। अगर मैं खाली बारह ले लूं तो ये माइनस अड़तालीस होगा जो कि सही नहीं है, तो मुझे माइनस बारह लेना पड़ेगा। तो माइनस बारह से जब माइनस चार को गुना करूंगा तो उत्तर आएगा माइनस सॉरी अड़तालीस। फिर दूसरा है छब्बीस को माइनस अड़तालीस से गुणा करा प्लस माइनस अड़तालीस को छत्तीस से गुणा करा, तो बताइए इसका क्या उत्तर आएगा। पहले तो 26 को माइनस माइनस अड़तालीस से गुणा करेंगे। तो देखिए अगर अब आप 26 को माइनस अड़तालीस से गुणा करें तो उत्तर आएगा माइनस एक हजार दो सौ अड़तालीस। तो जब माइनस अड़तालीस को माइनस छत्तीस से किया तो ये आया प्लस का सत्रह सौ अट्ठाईस। अब ये बताओ माइनस प्लस क्या होता है, क्योंकि दोनों अपोजिट साइन है, तो उत्तर हमारा आ जाएगा 480, क्योंकि प्लस का साइन बड़ा है। फिर इसके बाद आठ को किससे गुणा करें कि माइनस बहत्तर उत्तर आए, तो आठ के पहाड़े में बहत्तर कहाँ आता है, नौ पर आता है, लेकिन हमें माइनस का बहत्तर चाहिए तो हम माइनस के नौ से गुणा करेंगे। फिर इसके बाद है सात गुना पचास घटा दो, तो इसको डायरेक्ट नहीं करना कि अड़तालीस को सात से करना है, तो इसको हम कैसे करेंगे, पहले सात को पचास से गुणा करेंगे, माइनस का साइन है, और फिर सात को दो से भी गुणा करेंगे, तो उत्तर आएगा तीन सौ पचास घटा में चौदह, जो कि होता है तीन सौ छत्तीस। इस तरीके से हमें करना है। फिर तीसरा प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि 10 प्रश्नों के एक टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए पांच अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं तथा प्रयत्न नहीं किए गए प्रश्नों के लिए जीरो दिया जाता है। यदि रमा ने छह सही प्रश्न किए तो छह सही प्रश्नों के लिए पांच अंक देंगे, तीन गलत दिए यानी तीन के लिए माइनस दो काटेंगे और आखिरी प्रश्न नहीं किया तो उसको कुल कितने अंक प्राप्त होंगे। पहले तो जो दिया होता है ना हमेशा उसको लिख लिया करो। आप यहाँ पे लिखोगे सही उत्तर बराबर पांच अंक, ठीक है, लिखोगे फिर गलत उत्तर माइनस दो अंक। ठीक है, इस तरह से करना जैसे मैं कर रहा हूं। और उत्तर नहीं, छोटा मतलब ज्यादा बड़ा नहीं लिख रहा, जीरो अंक। ठीक है, रमा ने सही उत्तर दिए बराबर छह, और यहां पे लिख दो रमा ने गलत उत्तर दिए, इसका मतलब वही होता है जो कॉमा लगाया ना, जो ऊपर लिखा है वही होता है, तो तीन। अब कुल अंक कितने प्राप्त होंगे? कुल अंक के लिए हम क्या फार्मूला लगाएंगे? भाई कुल में उसके सही और गलत दोनों ही हैं, तो सही उत्तरों की संख्या गुणा सही उत्तर के अंक। ठीक है, ये तो सही उत्तर का मामला हो गया। जमा जो उसने गलत गलत उत्तरों की संख्या, गलत उत्तरों की संख्या को हम क्या करेंगे, उससे गुणा कर देंगे जितने अंक होंगे गलत उत्तरों के लिए, गुणा गलत उत्तर उत्तरों के अंक। ऐसे ही होगा ना भाई, दोनों तरीके के उसने करे तो सही उत्तरों की संख्या कितनी थी? छह, और सही उत्तर के अंक कितने थे? पांच। जमा में गलत उत्तरों की संख्या कितनी थी? तीन, और गलत उत्तरों के लिए अंक कितने थे? माइनस के दो। ठीक है, तो छह गुना पांच तीस, जमा तीन गुना माइनस दो माइनस छह। तो जब प्लस माइनस खोलते हैं तो क्या बन जाता है? माइनस बन जाता है। तो उत्तर आया चौबीस अंक। अब आप समझे कैसे करना, ये आपका उत्तर है। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस वीडियो को और चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी आपके अपने इस चैनल को 50 के तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क जरूर लगाना है और समय आने पर कोरोना की वैक्सीनेशन जरूर करानी है, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।